अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके सफ़र यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही है, साथियों आप लोगों को पता ही होगा, एक एक टीम है फुटबॉल की एएफएल, जिसे Sydney Swan Australian football league कहा जाता है। तो उनके बीच में और कतर एयरवेज के बीच में दोस्तों कल के दिन वहाँ पर किसी तरह का पार्टनरशिप हुआ है। तो ये ऑफिशियली कल के दिन कतर कतर एयरवेज की तरफ से दोस्तों अनाउंसमेंट की गई है। अब दोस्तों ये पार्टनरशिप किस वजह से है, इसके बारे में कतर एयरवेज की तरफ से कोई जानकारी है दोस्तों मुझे प्राप्त नहीं हुई। जैसे कोई खबर आती मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जारी साथियों एएफसी एशियन कप को लेकर है। तो भाइयों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि एएफसी एशियन कप कतर में इस साल आयोजित होने वाला था, जैसा कि मैंने आपको बताया था 2023 में इसी साल। तो दोस्तों उसकी डेट निकल कर नहीं आई थी, पर फाइनली कतर हुकूमत की तरफ से इस डेट को वहां पे निकाल दिया गया है। तो एएफसी यानी एशियन एएफसीएन कप जो इस साल होने वाला है, इस साल दोस्तों कतारा ओपेरा हाउस में इस साल होगा, जो कि दोहा में पड़ता है। ग्यारह मई 2023 से दो बजे दोस्तों इसे करवाया जाएगा। तो जो भी भाई लोग आप लोग एएफसी एशियन कप को यदि देखना उत्सुक रखते हैं, देखना चाहते हो, तो जाकर आप देख सकते हो। ये दोस्तों अनाउंसमेंट कतर हुकूमत की तरफ से भी कर दी गई है। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही, बहुत ही बढ़िया खबर है दोस्तों, ये कतर हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आ रही है। तो हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से एक ऑफर निकाला गया जिसे कतर ड्यूटी फ्री अपॉर्चुनिटी दिया जा रहा है कतर हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट में जॉब करने का, जिसकी बेसिक सैलरी दोस्तों पैंतालीस सौ कतरी रियाल रखा गया है। तो जो भी भाई लोग आप लोग आपके पास एक्सपीरियंस वगैरह हैं एयरपोर्ट पे काम करने का, तो आप हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट से वहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पर या फिर नज़दीकी वहाँ पे कहीं पे जाके पता कर लीजिए जॉब के बारे में कैसे अप्लाई वगैरह करनी है। साथियों अगली जो खबर है दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर है। खबर दोस्तों वैसे मलेशिया से आ रही, पर मलेशिया से बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा, मलेशिया में कोई भी यदि सीरियस क्राइम यानी कोई बड़ा जुर्म यदि करता था तो उन लोगों को वहाँ पे फांसी की सज़ा होती थी, फांसी की सज़ा माफ़ नहीं किया जाता था। तो लगातार वहाँ पे जो मलेशिया का पार्लियामेंट है वहाँ पे लगातार दोस्तों से बातें रखी जा रही थी कि वहाँ पे फांसी की सज़ा को अब वहाँ पे हटा दिया जाए। तो दोस्तों इस पर लगातार ये विरोध होने के बाद वहाँ पे वोट किया गया, जिसके बाद दोस्तों इस फांसी की सज़ा को हटाने की पुष्टि वहाँ पे कर दी गई है। लगभग तेरह सौ प्रिजनर को यानी वहाँ कैदियों को इस साल वहाँ पे फांसी होने वाला था, यानी फांसी की सज़ा सुनाई गई थी, पर उन सभी को अब माफ़ कर दिया जाएगा और उन लोगों को अब चालीस साल की सज़ा, यानी दोस्तों मान के चलिए पूरी ज़िंदगी उन लोगों को जेल में ही बितानी पड़ेगी, पर फांसी उनको नहीं होगा, इस पर मोहर लगा दिया गया है। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।